अपने Tabassum Talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा।
आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं होशांग गोविल और आप देख रहे हैं Tabassum Talkies.
हेलो अर्पणा, हाँ मोहन here. सुनो, उस कातिल ने सारे खून कबूल कर लिए।
अच्छा, इस वक्त कहाँ है वो?
हाँ है, यही है हमारे कब्जे में। अब तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं। हाँ, हम थोड़ी देर में वहां पहुंच रहे।
दोस्तों, आज जिस एक्टर की बात मैं करने वाला हूं वो एक खूबसूरत नौजवान थे। कंजी आंखें थीं और एक अट्रैक्टिव चेहरा, और उन्होंने कई मराठी प्लेज, मराठी फिल्में, हिंदी प्लेज, हिंदी फिल्में और इंग्लिश फिल्मों में भी काम किया था। और वो थे the veteran actor Mohan Gokhale.
हकीकत रेत की तरह मुट्ठी से निकल जाती है, किस्मत फट के हाथ में आ जाती है और ये इश्क सोडा वाटर के झाग की तरह बैठ जाता है। अरे छोड़ दे ये सपनों की दुनिया में भटकना, खो जाएगा। You know about whiplash? He'll say, when she hit my car, my neck got a jhatka and my spine is damaged forever. And so I'm suing you for just $1 million. Then what will you do?
7 नवंबर 1953 में पैदा हुए थे मोहन जी पूना में, जो महाराष्ट्र में है, एक महाराष्ट्रन फैमिली में। उनके पिता एक मशहूर जर्नलिस्ट थे और उनका नाम था वसंत गोखले। उनकी मां एक हाउसवाइफ थी। दोस्तों, ज्यादातर लोगों को यह गलतफहमी है कि मशहूर एक्टर विक्रम गोखले Mohan Gokhale के भाई हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ दोनों के सरनेम सेम है, उनका कोई रिश्ता नहीं है। मोहन जी ने अपनी स्कूलिंग की पूना में और पूना के फर्गसन कॉलेज से अपनी एजुकेशन कंप्लीट की। उन्हें छोटी सी उम्र से ही प्लेज में काम करने का शौक था, इसलिए बड़े होने के बाद, एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद उन्होंने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन कर लिया। जब Mohan Gokhale थिएटर कर रहे थे तो साथ ही साथ वो फिल्मों में भी काम करना चाह रहे थे, इसलिए स्ट्रगल करने के लिए वो पूना से मुंबई आ गए और यहां पे फिल्मों के लिए स्ट्रगल शुरू कर दी। वो बहुत खुशकिस्मत थे कि उन्हें अपनी पहली फिल्म बहुत आसानी से मिल गई 1980 में, जब वो पूना से मुंबई आए थे। लेकिन वो फिल्म एक गुजराती फिल्म थी। फिल्म का नाम था भवनी भवाई, जो आई थी 1980 में, और उसमें मोहन जी के साथ बड़े बड़े दिग्गज कलाकार थे जैसे naseeruddinshah, ओमपुरी और स्मिता पाटिल। और ये फिल्म डायरेक्ट की थी मशहूर डायरेक्टर केतन मेहता ने।
તું કોની સાથે વાત કરે છે?
એ જે અંધારામાં બેસીને આપણને ક્યારના ટગર ટગર જોયા કરે છે તેમની સાથે.
એ જો જોતા હોત તો જોઈતું તું જ શું?
मोहन जी की किस्मत का सितारा चमक रहा था और 1980 में उन्हें अपनी पहली हिंदी फिल्म भी मिल गई। फिल्म का नाम था स्पर्श, जिसकी डायरेक्टर थी वेटरन सई परांजपे और यह फिल्म एक आर्ट फिल्म थी।
क्या एक भी लड़की से दोस्ती नहीं है?
वैसे पहचान है सर एक लड़की से, लेकिन उसे दोस्ती नहीं कहा जा सकता।
कब से पहचान है?
यही 2 साल से।
इस फिल्म में मोहन जी का काम लोगों को बहुत पसंद आया और उन्होंने कुछ और फिल्में भी साइन कर ली और वो फिल्में थीं मोहन जोशी हाजिर हो, मिर्च मसाला, होली और हीरो हीरा लाल।
फिर सपना देखने लगा।
अरे मैं नहीं देखता यार, वो खुद ही चाह जाती।
भूल जा, सपने वाली सच कैसे हो सकती है?
सच नहीं होती तो सपने में कैसे आती? हाँ,
ये भी सही है।
हिंदी फिल्मों के साथ साथ मोहन जी ने कई मराठी फिल्मों में भी काम किया और मराठी फिल्मों में भी उन्होंने अपने कला के जौहर दिखाए और वो फिल्में थीं बनिया बापू, हेच माझे माहेर, माफीचा साक्षीदार और आज झाले मुक्त मी।
ना त्रास व्हायचा तो झालाच ना. एव्हाना गावभर पसरली असेल ही बातमी. काय नाही, लोकांच्या थट्टेचा विषय झालोय मी.
जगावेगळी प्रेम कहाणी, मी राजा तू राणी, मी राजा तू राणी।
दोस्तों, हम आपको बताएं कि Mohan Gokhale ने मराठी और हिंदी फिल्मों के साथ साथ कुछ इंग्लिश फिल्मों में भी काम किया है, जैसे मिसिसिपी मसाला और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, जिसमें उन्होंने गांधी जी का रोल बखूबी निभाया।
Let me tell you, Ambedkar, I am fully with you. You are an untouchable by birth. I consider myself untouchable by adoption. And I also know that you want to save my life.
Yes, Gandhi ji.
दोस्तों, एक बात बहुत कम लोग जानते हैं कि जब मोहन जी थिएटर करते थे, प्लेस डायरेक्ट करते थे, तब उन्होंने एक यंग महाराष्ट्रियन लड़के को अपने थिएटर में ब्रेक दिया, यानी उसे डायरेक्ट किया। और वो एक्टर, यानी वो महाराष्ट्रियन एक्टर कोई और नहीं है, आज के well known actor Nana Patekar है। उस प्ले का नाम था भाव मुरारो और उस प्ले को लिखा था वेटरन विजय तेंदुलकर जी ने। मोहन जी ने फिल्मों के साथ साथ कई मशहूर टेलीविजन सीरियल्स में भी काम किया है और वो सीरियल्स थे Bharat एक खोज, यात्रा, आहट, अल्पविराम और मिस्टर योगी। मिस्टर योगी को कौन भूल सकता है।
Mr. Yogi, Mr. Yogi,
Well, tourist है, India देखने आई है। इनफैक्ट आते ही माउंट आबू चली गई, you know.
कैसे हो योगेश भाई?
हाय भाभी।
ये देखो।
मिस्टर योगी इतना पॉपुलर हुआ कि लोग Mohan Gokhale को मिस्टर योगी के नाम से ही पहचानने लगे। मोहन जी जब मिस्टर योगी में काम कर रहे थे तब वो अपनी एक को एक्ट्रेस के काफी करीब आ गए थे। दोनों में प्यार हुआ और दोनों ने 10 दिसंबर 1989 में शादी कर ली। उनकी बीवी का नाम है शुभांगी और वो भी एक बहुत मंझी हुई एक्ट्रेस हैं। उनकी एक बेटी है, बेटी का नाम है सखी गोखले। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। गोखले परिवार एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहा था कि उनकी जिंदगी में एक और खुशी आई। Mohan Gokhale और उनकी बीवी शुभांगी को एक बहुत बड़ी फिल्म की ऑफर आई। फिल्म का नाम था हे राम। फिल्म के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर थे कमल हसन। दोनों खुशी खुशी चेन्नई चले गए शूटिंग के लिए। फिल्म की काफी दिनों की शूटिंग भी हो गई थी। Mohan Gokhale एकदम फिट थे और उन्हें कोई बीमारी नहीं थी। एक दिन वो शूटिंग करके वापस होटल गए, रात को सोए, लेकिन सुबह नहीं उठे। उन्हें नींद में एक मैसिव हार्ट अटैक आ गया था और वो ये दुनिया छोड़कर चले गए। और वो भयानक दिन था 29 अप्रैल 1999 at the age of 45। और पीछे छोड़ गए अपनी पत्नी शुभांगी को और अपनी 4 साल की छोटी सी नन्ही बेटी सखी को। गोखले परिवार को एक बहुत बड़ा शौक लगा और साथ ही साथ यूनिट मेंबर्स को भी, और ख़ास तौर पे कमल हसन को। बाद में Mohan Gokhale का रोल निभाया अतुल कुलकर्णी ने, जिसके लिए अतुल कुलकर्णी को national award for best supporting actor से भी नवाजा गया। दोस्तों, हम आपको बताएं कि Mohan Gokhale आखिरी बार नजर आए थे फिल्म मोक्षा में, जो आई थी 2001 में, उनकी डेथ के 2 साल बाद।
विक्रम की एक एक बात पर अगर अमल नहीं किया गया तो जुडिशरी की इमारत ढह जाएगी, डेमोक्रेसी सड़कों पे भीख मांगने लगेगी। वैसे आप ही मांग रही है वो।
दोस्तों, कहते हैं ना कि वक्त सबसे बड़ा मरहम है और वक्त के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाता है। आज सखी गोखले यानी मोहन जी की बेटी बड़ी हो गई हैं और अपने पिता की तरह और माँ की तरह बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं। टीवी सीरियल्स कर रही हैं, प्लेस कर रही हैं और फिल्में भी कर रही हैं। सखी की शादी हो गई है, उनके हस्बैंड भी एक एक्टर हैं और उनका नाम है सुव्रत जोशी। आजकल शुभांगी और सखी मुंबई में रहती हैं। शुभांगी अपने पति को और सखी अपने पिता को बहुत मिस करती हैं। तो दोस्तों, ऐसी बातें भी मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। आप देखते रहिए Tabassum Talkies, करते रहिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।